सिर्फ दो चीज़ों से आज हम बनाएंगे बहुत ही लाजवाब एक नाश्ते की रेसिपी। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये नाश्ता बना है। तो इसे बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी है, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। आप खुद ही वीडियो को देख लीजिएगा और इसे आप देखने के बाद बनाए बिना रह भी नहीं पाएंगे। आप तुरंत इसे बनाएंगे, इस तरह का ये रेसिपी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Hello friends, welcome to Sofikas kitchen. तो सबसे पहले हमने डालनी है एक कप पानी। हमने इसे पैन में डाला है और गैस को मीडियम पे रखा हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे आधे छोटे चम्मच साबुत जीरा। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल और इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कद्दू। तो एक छोटे टुकड़ा कद्दू को हमने इस तरह पीसेस में कट कर लिया है और इसे हमने इसमें डाल देनी है। तो नाश्ता अगर आप ज़्यादा बनाते हो तो आप थोड़ा ज़्यादा मात्रा में कद्दू डाल सकते हैं। कद्दू को आप रफली कट करके डाल सकते हैं। हमें इसे पकाना है तो कद्दू के हिसाब से अभी हम थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे और इसे हमें ढक के कम से कम पाँच छः मिनट के लिए पकाना है, जिससे कि कद्दू हमारा अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए सात मिनट हो चुका है। तो हम एक बार देख लेते हैं, कद्दू को अच्छे से पकना चाहिए। तो एक फोर्क की मदद से हम चेक कर लेंगे कि ये अच्छे से पका है कि नहीं। तो ये देखिए ये बहुत अच्छे से पक चुका है। तो हमें जो है इसे अच्छे से कढ़ाई में ही आपको मैश कर लेनी है इस तरीके से। और कद्दू को पकने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये पक के तैयार हो जाता है और आपको अच्छे से इसे मैश कर लेनी है। इसके लिए आप पोटैटो मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको अच्छे से बिना लम्स की इसे मैश कर लेनी है। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मैश कर ली है। अब इसमें हम थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला आपको इसमें नहीं डालनी है, थोड़ा सा ही मसाला ऐड करेंगे। आधे छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम हमने जीरा पाउडर डाला है। आधे छोटे चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और एक छोटे चम्मच हम डालेंगे मैगी मसाला। बस इतना मसाला पड़ता है और कम मसाले में बहुत ही लाजवाब सा हमारा नाश्ता बनेगा। अच्छे से मसालों को कुछ सेकंड्स के लिए कद्दू के साथ हम मिक्स करेंगे ताकि मसाला का फ्लेवर जो है वो कद्दू में अच्छे से आ जाए। तो पैन में आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल नहीं है, पानी अच्छे से सूख चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे फिर से एक कप पानी और चम्मच से इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि पानी के साथ कद्दू अच्छे से मिक्स हो जाए। और गैस के फ्लेम को हाई करके इसे हम उबाल आने देंगे। और जैसे ही इसमें उबाल आता है गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसमें डालेंगे आधा कप सूजी। तो एक कप पानी में आधा कप सूजी आपको डालनी है।
और सूजी डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा और नमक ऐड करेंगे, क्योंकि पहले जो हमने नमक डाला था वो कद्दू के हिसाब से था, तो थोड़ा सा और नमक हम इसमें ऐड करेंगे। नमक ध्यान से डालिएगा, ज़्यादा नमक आपको नहीं डालनी है, थोड़ा सा ही आपको इसमें डालनी है। अब लगातार चलाते हुए हमें जो है सूजी को पका लेना है। सूजी बहुत जल्दी पक जाता है, बहुत जल्दी इसमें जो पानी है वो सूख जाता है, तो आपको लगातार इसे चलाना है, रुकना नहीं है। और आपको इसे दबाते हुए चलाना है ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। तो ये देखिए सूजी हमारा लगभग तैयार हो चुका है। जैसे ही आपका सूजी जो है वो पैन छोड़ने लगे, आप समझ जाइए कि ये तैयार हो गया है। अब हमने इसमें डाल दी है थोड़ी सी अजवाइन और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। साथ में डालेंगे आधे छोटे चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और तीनों चीज़ों को अच्छे से सूजी में हम मिक्स कर लेंगे। तो इसे अभी हम ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि थोड़ा बहुत और सूजी पक जाए और उसके बाद जो है सूजी भी बढ़िया से थोड़ा ठंडा हो जाए। तो इसके लिए आपको इसे ढक के रखनी है। 10 मिनट में सूजी हमारा अच्छे से सेट हो जाएंगे। तो 10 मिनट बाद चेक करते हैं। ये देखिए सूजी हमारा हाथ लगाने लायक ठंडा हो चुका है। तो इसे हमें अच्छे से मसल लेना है ताकि ये और बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए। सूजी पूरी तरीके से ठंडा हो जाए उससे पहले ही आपको ये काम करना है। इससे आप आसानी से सूजी को सॉफ्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छे से सूजी जो है एकदम सॉफ्ट डो में तैयार हो जाता है। तो ये देखिए सूजी हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इसके नाश्ते बनाते हैं। तो इसके नाश्ते बनाने के लिए हमें इस तरह की एक छोटी सी कटोरी की ज़रूरत है। आपके पास जिस तरह का भी कटोरी हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप हाथों से भी कोई भी शेप दे सकते हैं। तो मैं जो है इस तरीके से कटोरी ले रही हूँ ताकि हमारा जो नाश्ते का शेप है वो बराबर से रहे। तो थोड़ा सा ऑयल हमने कटोरी में लगा ली है जिससे कि नाश्ता आसानी से निकल आता है। अब दो में से थोड़ा सा सूजी हम इस तरीके से लेंगे बॉल बना के और इसे हथेली से दबाते हुए हम इसका शेप दे देंगे। ये देखिए बहुत आसान है। तो ऑयल लगाने की वजह से ये एकदम से निकल आएगा, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, आप देख सकते हैं। तो इसे हम इस तरीके से हाथों में निकाल लेंगे तो बहुत ही सुंदर एक शेप हो जाता है। नाश्ते को सुंदर बनाने के लिए थोड़ा सा डिज़ाइन देंगे जिससे कि नाश्ता हमारा बहुत ही सुंदर लगेगा। सबसे पहले बीच में एक होल करेंगे ताकि एक निशान बन सके। अब एक ट्वीज़र की मदद से इस तरीके से हम इसमें डिज़ाइन देंगे। तो इस तरीके से जो है एक ट्वीज़र मैं अपने किचन में रखती हूँ ताकि इससे मैं आसानी से कोई भी चीज़ में डिज़ाइन बना सकूँ। तो आप भी ज़रूर इस तरीके का चीज़ें अपनी किचन में रखिएगा, ये बहुत ही काम की है। तो जब भी आपको टाइम मिले आप इस तरीके का सुंदर नाश्ता बना सकते हैं। थोड़ा सा वक्त लगता है पर बहुत ही सुंदर सा एक नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना आसान है, कुछ नहीं करना है, बस आपको इसे इस तरीके से करते जाना है। आप देख सकते हैं बहुत ही आसान है, हल्के हल्के से आपको इसे दबाते जाना है जिससे कि एक सुंदर सा डिज़ाइन इसमें बन जाता है। बिल्कुल फ्लावर जैसा डिज़ाइन बन के तैयार होता है और देखने में एकदम बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। किसी को भी आप दिखाएंगे तो उन्हें समझ नहीं आएगा कि आपने ये डिज़ाइन कैसे डाले हैं। तो ये देखिए बहुत आसानी से हमने इसे बना के तैयार कर ली है। तो ये बहुत ही सुंदर सा एक फ्लावर बन के तैयार हो गया है। एक और आपको मैं फटाफट से बनाना बताती हूँ। तो ये देखिए आप पहले बीच में से भी शुरू कर सकते हैं या साइड में से भी शुरू कर सकते हैं। बस हल्के से आपको दबाते जाना है और एक सुंदर सा डिज़ाइन जो है नाश्ते के ऊपर बन के तैयार हो जाता है। आप प्लीज़ एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर में हर कोई पसंद करेगा क्योंकि ये देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर होते हैं। घर में अगर बच्चे हैं तो बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने यहाँ तक मेरी वीडियो को देखा है तो ज़रूर आपको थोड़ा सा अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ एक लाइक करके जाइएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, सो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। और ये देखिए नाश्ता हमारा लगभग तैयार हो चुका है। तो इस तरीके का नाश्ता अगर घर में कोई गेस्ट आने वाला हो तो ज़रूर बनाइएगा, सबको पसंद आएगा और बहुत ही सुंदर और यूनिक लगता है देखने में। तो इसी तरीके से मैंने ये सारा बना के तैयार कर ली है। लग रहे हैं ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। तो इसे बनाने में थोड़ा सा वक्त लगता है पर बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। और कद्दू जो है वो एक ऐसा सब्जी है कि जिसको पसंद नहीं हो बिल्कुल हाथ भी नहीं लगाते हैं। ऐसे में आप इस तरीके से नाश्ता बना के दे सकते हैं, किसी को बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा कि आपने इसमें कद्दू डाला हुआ है। मेरे हस्बैंड को कद्दू बिल्कुल भी पसंद नहीं है, पर मैं इस तरीके से बना के रोज़ उन्हें खिला सकती हूँ, उनको बिल्कुल भी पता नहीं लगता है। आपके घर में भी अगर कोई कद्दू पसंद नहीं करता है तो आप इस तरीके से बना के खिलाइए, जब तक आप बताएंगे नहीं कि इसमें कद्दू है उन्हें पता भी नहीं चलेगा। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमने पैन में ऑयल पहले से ही बैठा रखा है और गैस की फ्लेम को हाई करते हुए आपको इसे फ्राई करनी है, क्योंकि सूजी और कद्दू दोनों ही पहले से पका हुआ है तो इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस हम इसे फ्राई करेंगे ताकि ये थोड़ा सा क्रंची हो जाए। सूजी के नाश्ते इसीलिए सबको पसंद आता है क्योंकि फ्राई करने पे ये बहुत बढ़िया क्रंचीनेस इसमें आ जाते हैं, जिससे कि खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल आपको ज़रूर डालनी है ताकि ऊपर का जो डिज़ाइन है वो ख़राब ना हो। ऊपर से ये थोड़ा सा पक जाएंगे तो जब हम इसे पलटेंगे तो डिज़ाइन हमारा सही बने रहेंगे। इसके लिए गरम ऑयल थोड़ा सा ऊपर में आपको ज़रूर डालनी है। अब हम इसे पलट लेंगे एक बार। तो दो बार में ही आपका जो है नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। दोनों तरफ से एक एक बार बढ़िया से सेक लेने से ये बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो जाता है। इसे पकने में बहुत कम वक्त लगता है क्योंकि ये पहले से ही पका हुआ है। तो ये देखिए, आपको बस इसका सुंदर सा एक कलर आने देना है और ये नाश्ता बनके हमारा बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, बातों बातों में नाश्ता हमारा बिल्कुल तैयार भी हो गया है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आपने आज तक सूजी की काफ़ी सारी रेसिपीज़ बनाई होगी। एक बार मेरी तरीके से इस रेसिपी को भी बना के देखिएगा, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। और इसे बनाने के बाद कमेंट में बताना मत भूलिएगा कि आपको रेसिपी कैसा लगा। अगर आपको आज की रेसिपी ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और मेरी वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Good bye and take care.